Hello students, welcome to my YouTube channel. जैसे कि आप सब जानते हैं CSVTU ने अपने ऑनलाइन एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवा लिए हैं और अब रिज़ल्ट वन बाय वन जारी हो रहे हैं। तो अभी एमसीए का रिज़ल्ट जारी हुआ है। कुछ कोर्स के रिज़ल्ट्स जो हैं, कुछ स्टूडेंट्स का रुका हुआ है, तो वो रिज़ल्ट कब तक आएगा, फ़र्स्ट सेमेस्टर का रिज़ल्ट कब तक आने की चांसेस हैं। यहाँ आप देखेंगे एमसीए के तीसरे और चौथे सेमेस्टर के रिज़ल्ट घोषित। तकनीकी विश्वविद्यालय ने बुधवार को एमसीए तीसरे तथा चौथे सेमेस्टर का परीक्षा परिणाम घोषित किया। तीसरे तथा चौथे सेमेस्टर का रिजल्ट शत प्रतिशत रहा। यहाँ देख सकते हैं जहाँ 22 स्टूडेंट शामिल हुए, जिसमें 22 उत्तीर्ण घोषित किए गए थे। नवंबर दिसंबर 2020 में 11 स्टूडेंट्स अभी उत्तीर्ण घोषित किए गए थे। ये पिछले साल के रिजल्ट के बारे में यहाँ पे बात कही जा रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है एग्ज़ाम में आंसर शीट की पीडीएफ फाइल करप्ट होने के कारण रुके गए हैं कुछ रिजल्ट। रोके गए छात्रों के परिणाम जल्द घोषित किए जाने विश्वविद्यालय द्वारा प्रयास किया जा रहा है। करेक्ट आंसर शीट के लिए कॉलेजों से हार्ड कॉपी मंगाए गए हैं, जिन्हें स्कैन करने के लिए CSVTU result तैयार करने में जुटा हुआ है। इस तरह से अब रुके गए परिणाम को जारी करने के लिए विश्वविद्यालय को काफ़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ऐसे बहुत से कोर्सेज हैं और बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका रिजल्ट रुका हुआ है और इसका रीज़न है सिर्फ पीडीएफ करप्ट होना। इसीलिए आपसे ओरिजिनल आंसर शीट की कॉपी कॉलेजेस मंगा रही है। तो जो बचे हुए रिजल्ट्स हैं इसे बहुत जल्दी जारी करने की कोशिश कर रहा है CSVTU और उम्मीद की जा रही है कि जून या आपका जुलाई फर्स्ट वीक में रिज़ल्ट आ सकता है बचे हुए कोर्स का रिज़ल्ट। और जो आपने नवंबर दिसंबर में जिस कोर्स में एडमिशन लिया है CSVTU के एफिलेटेड कॉलेजेस में, उसका रिज़ल्ट आप मान के चलिए 15 जुलाई के पहले नहीं आएगा, जुलाई के बाद ही आएगा, क्योंकि किसी भी रिज़ल्ट को डिक्लेयर होने में या किसी भी कोर्स को CSVTU result घोषित करने में डेढ़ से दो महीने लगा रही हैं। और अगर आपका भी ऐसी कुछ रीज़न से पीडीएफ फाइल करप्ट होती है तो आपसे भी आंसर कॉपी मंगाई जाएगी। जैसे भी मैंने आपको पहले ही बता रखा है, आप अपने आंसर कॉपी संभाल के रखिए जब तक रिज़ल्ट नहीं आ जाता। अब आप सब जानते हैं आपकी सेकेंड सेमेस्टर की क्लासेस जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं, तो क्या लगता है आपको कॉलेजेस कब तक खुल सकते हैं? स्कूल शिक्षा सत्र तो आज 16 जून से शुरू हो चुका है और वहाँ पर कहा गया है कि दो महीने तक स्कूल नहीं खुलेंगे। कॉलेजेस भी ऐसी ही उम्मीद कर सकते हैं कि दो महीने तक नहीं खुलेंगे और अब भी आपकी ऑनलाइन क्लासेस ही चलेंगी। बात करते हैं CSVTU के अगले सेमेस्टर एग्ज़ाम की, तो ये भी ऑनलाइन होगा। CSVTU ने इस चीज़ को पहले ही क्लियर कर रखा है। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो भी बताया आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियोज़ के लिए। Thank you so much for watching this video.